Embrace the power of knowledge at Sanskriti University. Ranked first in most, in most promising university in engineering and management in India. Visit www.sanskriti. नमस्कार क्या आपको पता है कि केजरिवाल जी को गिरफ़तार क्यों किया है? केजरिवाल जी को NDA के एक MP के ब्यान पर गिरफ़तार किया है. उनका नाम है Magunta Shrinivasaloo Reddy यानी MSR. MSR आंद्र परदेश से NDA के एक सांसद है. MSR ने ऐसा क्या ब्यान दिया जिससे आपके मुखे मंत्री केजरिवाल को गिरफ़तार कर लिया? 17 सितंबर 2022 को MSR के ठिकानों पर ED की रेड हुई. उनसे पूछा गया कि क्या वो कभी केजरिवाल जी से मिले है? उन्होंने कहा, हाँ, मैं 16 मार्च 2021 को केजरिवाल जी से दिल्ली सचीवाले में उनके दफ्तर में मिला था. मैं दिल्ली में एक फैमिली चैरिटेबल ट्रस्ट खोलना चाता था, उसके लिए दिल्ली के CM से जमीन के बारवें बात करने गया था. केजरिवाल जी ने कहा, लैंड LG के पास है, एप्लिकेशन देदो, हम देखते हैं, और कहकर चले गए. E.D. को MSR का जवाब पसंद ही नहीं आया. E.D. ने कुछ दिन बाद MSR के बेटे रागव मगुंटा को गरफतार कर लिया. फिर से MSR के और ब्यान लिये गए. मगर वो अपना पहले वाला ब्यान ही धोराते रहे क्योंकि वही सच था. और उनके बेटे रागव रेड़ी की बेल खारीज होती रहे. इस दोरान सदमे से रागव की पतनी यानी MSR की पुत्रवदू ने आत्मत्या करने की कोशिश की. और उनकी बूरी माँ बहुत बिमार हो गई. इन सब को देखते हुए बेटे के लिए बाप भी तूट गया. 17 जुलाई 2023 को पिता MSR ने ED में अपना ब्यान बदल दिया. उन्होंने अब कहा, 16 मार्च 2021 को मैं केजिवाल जी से मिलने गया था. मुश्किल से 4-5 मिनट मुलाकात हुई, वहीं 10-12 लोग बैठे थे. मेरे कमरे में घुसते ही केजिवाल जी ने मुझसे कहा, कि दिल्ली में आप शराप का काम चुरू करो. बतले में आम आदमी पार्टी को 100 करोर रुपिये दे दीजे. केजिवाल जी से ये मेरी पहली और आखरी मुलाकात थी. इस ब्यान के बाद अगले ही दिन, MSR के बेटे रागव रेडी को एडी ने बेल दिल्वा दी. जाहिर है कि MSR का ये ब्यान जूटा है. वे खुद कह रहे हैं कि ये उनकी केजिवाल जी से पहली और आखरी मुलाकात थी. दस बारा लोग वहां बैठे थे. अगर किसी को किसी से पैसे मांगने भी थे, तो वह क्या कोई किसी अजनबी से पहली मुलाकात में ही दस बारा लोगों के सामने इस तरह पैसे मांग लेगा. जाहिर है कि MSR के बेटे और परिवार को पांच महीने बूरी तरह परतारित किया गया. इसलिए MSR ने अपने बेटे को बचाने के लिए जूटा ब्यान दिया. और इस ब्यान को देने के बाद दो दिन में ही MSR के बेटे को बेल मिल जाती है. इन सब ब्यानों से एक बात तो साफ हो गई. कि अपने बेटे को जेल से निकलवाने के लिए MSR ने जूटा ब्यान दिया. कोट ने भी केजरिवाल जी को बेल देते हुए यही माना कि ED ने बेल का लॉलिपप देकर ब्यान लिया बिना किसी सबूत के. आपके बेटे केजरिवाल जी को एक गहरे राजनेतिक शड्यंत्र का शिकार बनाया गया है. वो एक समानने पढ़े लिखे देशभक्त और कटर इमानदार वेक्ती हैं. यदि आज आप उनके साथ खड़े नहीं हुए, तो इस देश में पढ़े लिखे इमानदा लोग कभी राजनीती में नहीं आएंगे. क्या मोदी जी केजरिवाल जी के साथ ठीक कर रहे हैं? इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि देश को पता चल सके कि मोदी जी कैसे EDCBI के जरिये एक घहरे राजनीतिक शड्यंत्र के तहत आपके केजरिवाल और आमादमी पार्टी को खतम करना चाह रहे हैं. जै हिंद।